नमस्कार साथियों, मैं Doctor Manoj Pandey, Uttarakhand open university के टूरिज्म विभाग से आज आप लोग सभी लोगों को राज्य सरकार, उत्तराखंड राज्य सरकार के द्वारा चल रही एक बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना जिसका नाम देवभूमि उद्यमिता योजना है के विषय में विस्तार से आप लोगों के बीच में चर्चा करने के लिए उपस्थित हुआ हूँ। साथियों, जैसा कि आजकल हम न्यूज़पेपर, टेलीविज़न, मोबाइल और अन्य इंफॉर्मेशन के सोर्सेज के द्वारा देवभूमि उद्यमिता के बारे में है सुन रहे हैं, इसके कुछ उद्देश्य, इसके महत्व और इस योजना से होने वाले लाभ के विषय में हम यहाँ पर आज जानने वाले हैं। साथियों, उत्तराखंड सरकार के द्वारा वर्ष 2023 में एक योजना जिससे कि हमारे नवयुवकों को स्वरोजगार से जुड़ने का अवसर मिले, सरकार उनको रोजगार से जोड़ने के लिए अपने द्वारा कई आर्थिक सुविधाएँ और अन्य प्लेटफॉर्म को भी उपलब्ध कराए जाने के लिए एक योजना चलाई गई जिसका नाम रखा गया है देवभूमि उद्यमिता योजना। इसका उद्देश्य उत्तराखंड सरकार की महत्वाकांक्षी योजना, जिसका उद्देश्य राज्य के सभी युवाओं को स्वरोजगार से जोड़ना और स्वरोजगार के लिए प्रेरित करना इसका उद्देश्य रहा है। और साथ ही साथ शैक्षिक परिसरों, ग्रामीण क्षेत्रों और वंचित व हाशिए पर बसने वाले सीमांत क्षेत्र में रहने वाले लोगों में समग्रता और कुशल रणनीति के माध्यम से उद्यमशीलता का विकास करना या फिर स्टार्टअप के निर्माण के मिशन को मजबूत करना देवभूमि उद्यमिता योजना का महत्वपूर्ण केंद्र रहा है। यदि इसके उद्देश्य के बारे में और विस्तार से जानना चाहेंगे तो जैसे कि उत्तराखंड के नौ नौजवान पुरुष और महिलाएँ जो उद्यमिता और उसके लाभ के बारे में जानना चाहते हैं, देवभूमि उद्यमिता योजना की वेबसाइट अथवा उनके द्वारा स्थापित किए गए अनेक मेंटर्स अलग-अलग महाविद्यालयों में जो स्थापित किए गए हैं, उनके द्वारा बूट कैंप संचालित किए जा रहे हैं, के द्वारा उनको इस संदर्भ में विस्तार से आजकल जानकारी दी जा रही है। साथ ही उन्हें प्रेरित करना कि रोजगार और उद्यमिता को ही अपने करियर का बेहतर विकल्प समझें, यह देवभूमि उद्यमिता योजना का उद्देश्य है। बूट कैंप के माध्यम से छात्रों को उद्यमशीलता की ओर उन्मुख करना भी इसका एक बड़ा उद्देश्य रहा है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि बूट कैंप का अर्थ यह है कि जो बच्चे, जो नवयुवक, जो महिलाएँ स्वरोजगार से जुड़ना चाहती हैं या देवभूमि उद्यमिता योजना के विषय में जानना चाहती हैं तो उनके घर के आसपास, उनके निवास स्थान के आसपास ही जो महाविद्यालय हैं, उन पर सरकार के द्वारा देव, देवभूमि उद्यमिता योजना के अंतर्गत बूट कैंप का आयोजन किया जाएगा, जिसमें आप सभी लोग वहाँ पर अपना बहुमूल्य समय देकर पहुँचेंगे और वहाँ पर जो एक्सपर्ट हैं, जो इसको जानते हैं, खासतौर पर ये वो एक्सपर्ट्स हैं जो E D I I entrepreneurship development institute of India Bharatvarsh का एक नंबर का एंटरप्रेन्योरशिप जो इंस्टीट्यूशंस है, सबसे सर्वोत्तम जिसके रेटिंग रही है, उस संस्थान को जो एक्सपर्ट्स हैं, जो उनके शिक्षकगण हैं, वे लोग आपके आसपास क्षेत्रों में आकर सबको एकत्रित करके एक स्थान पर इस विषय में विस्तृत जानकारी दे रहे हैं। मैं यहाँ पर और भी प्रकाश डालना चाहूँगा कि इस योजना के अंतर्गत भारत सरकार के द्वारा उत्तराखंड राज्य सरकार और भारत केंद्र सरकार ने मिल करके उत्तराखंड के महाविद्यालयों में पढ़ाने वाले अनेक शिक्षकों, लगभग बयानवे शिक्षकों को हाल ही में ट्रेनिंग दी और उनको अपने क्षेत्र यानी अपने वहाँ अपने कॉलेज में पढ़ने वाले, यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले विद्यार्थियों को यह योजना के विषय में डिटेल में बताने के लिए प्रशिक्षित किया गया। नए उद्यम लगाकर लोगों को रोजगार के अवसर प्रदान करने में सक्षम युवा उद्यमों को तैयार करने के उद्देश्य से भारतीय उद्यमिता संस्थान युवाओं में उद्यमशीलता की भावना पैदा कर रहा है। साथ ही छात्रों में सॉफ्ट स्किल यानी कि व्यावहारिक कौशल और अवसर को पहचानने की कुशलता विकसित करने में भी मदद कर रहा है। इसका अर्थ यह है कि उत्तराखंड के विभिन्न क्षेत्रों में रहने वाले विद्यार्थी, रहने वाले अलग अलग प्रकार के नौजवान या जो पहले से ही किसी रोजगार से जुड़े हुए हैं, वे अपने क्षेत्र के में नेचुरल रिसोर्सेज को पहचानें, जिससे कि वे अपने रो, रोजगार से संबंधित खोल पाएँ और वे अपनी आय को बढ़ा पाएँ। देवभूमि उद्यमिता योजना के अंतर्गत कुछ और विशेषताएँ इसमें जोड़ लेंगे। इस योजना के अंतर्गत उत्तराखंड राज्य के विभिन्न विश्वविद्यालयों में अध्ययन कर रहे सभी विद्यार्थियों जिनकी उम्र 18 से 45 वर्ष निर्धारित की गई है एवं स्थानीय युवा उद्यमी जो नई उद्यमी सोच रखते हैं प्रतिभाग कर सकते हैं, जिन्हें एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा प्रशिक्षित किया जाएगा। इसका मतलब यह है कि जो बच्चे इस प्रोग्राम में हिस्सा लेना चाहते हैं वे लोग हमारी जो एक वेबसाइट है देवभूमि उद्यमिता योजना पर जाएंगे। अगर आप उसमें जाएंगे, देवभूमि उद्यमिता गूगल पर लिखेंगे तो उसमें उत्तराखंड सरकार के द्वारा बनाई गई वेबसाइट खुलेगी और जो लोग इसमें आवेदन करना चाहते हैं वे लोग अपने विद्यालय, विश्वविद्यालय या भी जो उनका कॉलेज है उसमें संबंधित जो इसमें फैकल्टी रखी गई है उससे संपर्क करेंगे, वहाँ जो प्राचार्य हैं उनसे संपर्क करेंगे और वे आपको एक लिंक, हम आज इस वीडियो के द्वारा भी आपको लिंक प्रेषित करेंगे, वो लिंक इस स्क्रीन में आपको शो भी हो रहा होगा। उस लिंक को आप जब ओपन करेंगे तो एक गूगल फॉर्म खुलेगा, उसमें कुछ बेसिक चीज़ें पूछी जाती हैं, आपका नाम और आपका संबंधित कॉलेज का नाम और आपकी उम्र और आप के लिए सुटेबल ईडीपी के लिए कौन सा केंद्र रहेगा, इन चीज़ों को आप भर करके उस फॉर्म को आगे सबमिट कर देते हैं। तो यह सूचना आपके द्वारा भरी हुई सीधे देहरादून उनके पोर्टल पर खुलती है और वे इस आपकी इंफॉर्मेशन को लेकर के आपका चयन चयन करने की एक प्रक्रिया है। जो बच्चा इंटरेस्टेड है, यानी कि जिसके पास कुछ आइडिया है, कोई भी एंटरप्रेन्योर का मतलब, एंटरप्रेन्योर का अर्थ होता है उद्यम, एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब होता है उद्यमिता। उसके विचार में कोई ऐसा उद्यम करने का सोच है जिसको बढ़ाने में सरकार उनकी मदद कर सकती है, तो इस फॉर्म को भरेंगे। जो विद्यार्थी इसमें चयनित होंगे, एक शॉर्ट लिस्टिंग की जाएगी, जो सीरियस होंगे, जो गंभीर होंगे इस विषय को इसमें इसका प्रशिक्षण करने हेतु, उन विद्यार्थियों को चयन होने के बाद नज़दीकी महाविद्यालय में 12 दिन का EDP free of cost government के द्वारा कराया जाएगा और इस ट्रेनिंग को करने के लिए किट भी प्रदान की जाएगी और जो विद्यार्थी इसमें सफल होंगे उनको व्यवसाय करने के लिए उत्तराखंड सरकार वित्तीय सहायता भी देने वाली है। तो साथियों, मैं कुछ अगले दो मिनट में कुछ मुख्य मुख्य बिंदुओं पर और प्रकाश डालते हुए देवभूमि उद्यमिता योजना की विशेषताएँ और इसके उद्देश्य को फिर से फोकस करना चाहूँगा। आप सभी लोग जो इस वीडियो को सुन रहे हैं, अपने गांव पड़ोस में रहने वाले जो भी नवयुवक 18 से 45 वर्ष के हैं, उनको यह खबर, यह सूचना जरूर दें कि सरकार के द्वारा अपने ही क्षेत्र में किसी रोजगार को खोलने के लिए आपको सरकार फाइनेंशियल एड भी दे रही है। साथ ही साथ ट्रेनिंग यानी कि एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा भी आपको आपके अंदर स्किल डेवलप करने के यानी हुनर को बढ़ाने के लिए आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको जो दिया गया गूगल लिंक है इसमें आपको रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के बाद ये गूगल लिंक को आपको लेने में यदि दिक्कत होती है तो आप जहाँ पढ़ रहे हैं या आप जहाँ से पढ़ चुके हैं उस महाविद्यालय में जाकर वहाँ के प्राचार्य जी से संपर्क करके इस लिंक को अपने फ़ोन में डालकर अपना रजिस्ट्रेशन अवश्य भर लें। रजिस्ट्रेशन जैसे ही आप भर देते हैं तो आपकी सूचना देहरादून दून कैंपस में जो इनका सेंटर है वहाँ पर पहुँचेगी। वे आपसे स्वयं आके के लिए संपर्क करेंगे। इसमें आपके मेंटर यानी कि नोडल अधिकारी भी निर्धारित किए गए हैं। यदि कोई बच्चा पिथौरागढ़ कॉलेज में पढ़ता है तो उसका मेंटर पिथौरागढ़ कॉलेज में ही बनाया गया है, यानी कि एक परिचित व्यक्ति के द्वारा जिसने आपको पढ़ाया हो सकता है या जिसको आप जानते होंगे के द्वारा आपको ट्रेनिंग दिलाई जाएगी, आप इस ट्रेनिंग को लेने के लिए मदद भी कराई जाएगी। मैं आप लोगों के को यह बताना चाहूँगा कि यह वीडियो आप लोग अपने साथियों को भी भेजें, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में भी सर्कुलेट कराएं, जिससे कि अधिक से अधिक लोग इस योजना का लाभ ले पाएँ। धन्यवाद।